सिक्के में बादल फटने के बाद तिस्ता नदी में अचानक बाड़ा गई बाड़ की वज़े से 23 जवान लापता हो गए चानकरी के अनुसार हुलनेक जील के उपर मंगलवार देदरात करीब डेड़ बजे के आसपास बादल फटा उसके बाद लाचेन घाटी में तिस्ता नदी में अचानक बाड आगई नदी से लगी इराके में ही सैना का कैंप था जो बाड़ की चपेट में आने के बाद बह गया बता जा रहा है कि अचानक पानी भढने के कारण चुंगथांग बान से पानी चूनना पड़ा इसके बाद निचलेकाल इलाके भी जूबने लगे है यहां सिंगताम के पास बारदांग में खड़े सैना के 41 जवान जूब गए वहीं घटना के बाद तिस्ता नदी का जलस्तर अचानक 15-20 फिट तक बढ़ गया इसके बाद नदी से लगे आसपास के इलाकों में पानी भर गया कई घरों में भी नदी का पानी भर गया लोग घर छोड़ कर सुरक्षित इलाकों में चले गए